नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं kinemaster का क्रैक वर्जन आप किस तरह से अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले मैं दिखा देता हूं कि मैंने कैसे क्रैक किया हुआ है। तो ये kinemaster को मैं यहाँ पे ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद देखिए प्लस के निशान पे क्लिक करूँगा। उसके बाद जिस रेशो में मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ वो रेशो सेलेक्ट करेंगे यहाँ से। उस रेशो को सिलेक्ट करने के बाद हम मीडिया के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से व्हाट्सअप से मैंने एक वीडियो ले ली है। वीडियो को लेने के बाद मैं यहाँ पे ओके कर रहा हूँ। ओके करने के बाद मैंने वीडियो को ट्रिम कर दिया है। ठीक है, तो ये वीडियो है, इसको एडिट करके दिखाता हूँ मैं। क्रैक वर्जन है ये। तो उसके लिए देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, क्रॉप कर लिया मैंने वीडियो को। तो इसके बाद ये देखिए वॉइस को कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं हम, जो भी करना चाहें। करने के बाद अब देखिए इस तरह से आप वीडियो तो एडिट कर लेंगे। वीडियो को एडिट करने के बाद दिक्कत कहाँ पे आती है आपको, जब इसको एक्सपोर्ट करते हैं तो वाटर मार्क आता है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, तो आपको यहाँ पे राइट कॉर्नर पे देखिए ये साइज़ के साथ साथ देखिए इसके ऊपर वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक करना है। जैसे ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए फुल एच डी पे कर दिया मैंने। देखिए एच डी पे इसका साइज़ है बारह M B, full H D पे करने पे इसका साइज़ है सत्ताईस एम बी और इसको थर्टी कर देंगे फ्रेम रेट को, तो ये देखिए twenty seven M B rate है ना। अगर किसी और ऐप में मैं करता या इसी kinemaster का विदाउट क्रैक वर्जन करूं तो ये फाइल मेरी तीन सौ एम बी के आसपास इसका साइज़ आएगा। लेकिन क्योंकि ये क्रैक वर्जन है इसलिए इसका साइज़ भी कम है और फुल एच डी है और बिल्कुल भी ब्लर नहीं होगी। तो इसको मैं हाई पे कर देता हूँ। हाई पे करने के बाद यहाँ से आपने क्या करना है, एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करते ही ये देखिए वीडियो एक्सपोर्ट होना शुरू हो गई। तो इसमें कोई स्किप का ऑप्शन नहीं आया, विद वाटरमार्क कुछ नहीं आएगा। ये आपको वर्जन में गूगल ड्राइव के थ्रू वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है। अगर आप ये क्रैक वर्जन आप ईमेल आईडी पे चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जा कर के अपनी ईमेल आईडी लिख के मुझे सेंड करें, मैं आपको जिप फाइल के अंदर ईमेल करूंगा जिसमें ये क्रैक वर्जन होगा। उससे पहले आपको क्या करना है, अगर आपके फ़ोन में पहले से kinemaster डाउनलोड है, इंस्टॉल है, तो उसको अनइंस्टॉल कर दें सबसे पहले। अनइंस्टॉल करने के बाद आपने फिर क्या करना है, फ़ोन फ़ोन की सेटिंग पे जाना है। पहले तो kinemaster के पहले से डाउनलोडेड वर्जन को अनइंस्टॉल करना है सबसे पहले। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पे जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आपको इसको ऑफ़ कर देना, ऑटो डाउनलोड ओवर वाईफाई, इसको आपने ऑफ़ कर देना है। इसके ऑफ़ करने का बेनिफिट ये है, अगर आप अपने फ़ोन को अपडेट करते हैं तो उसमें ये ऐप भी अपडेट हो जाएगी। अपडेट होने से क्या होगा, ये जो आपका क्रैक वर्जन है ये अपडेट होके पेड वर्जन में चला जाएगा। तो इसलिए इसको, इस सेटिंग को ऑन कर दें, मतलब ओवर वाईफाई आपका फ़ोन अपडेट नहीं करना है। इससे आपका फ़ोन भी हैंग होगा और जो एप्लीकेशन है वो भी क्रैक वर्जन ख़त्म हो जाएगा।